Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi Creations. आज के वीडियो में मैं आप सभी को दीपावली की पूजा विधि दिखाऊंगी एकदम सरल तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं। ये rangoli मैंने चैनल पर बनाना सिखाया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब सबसे पहले पूजा की चौकी लगाएं, चौकी पर लाल रंग का कपड़ा बिछाएं। उसके बाद आपको उसके ऊपर अगर आप पोस्टर रख रहे हो तो लक्ष्मी जी, गणेश जी, सरस्वती जी का पोस्टर रखें, फोटो रखें, जो भी आप रख रहे हो। मार्केट में आसानी से दिवाली के समय पर मिलती है। उसके बाद मैं फ़ोटो में कुबेर जी भी है। यहाँ पर मैं लक्ष्मी गणेश जी की स्थापना कर रही हूँ। आप सुपारी के रूप में विष्णु जी की स्थापना भी कर सकते हैं या विष्णु जी की फ़ोटो भी आप रख सकते हैं। इसके बाद सबसे पहले एक घी का दीपक प्रज्वलित करेंगे। तो अखंड दीपक तो सरसों तेल का प्रज्वलित होगा, पर एक माता लक्ष्मी के लिए हम घी का दीपक भी प्रज्वलित करेंगे। अब सबसे पहले दीपक का पूजन करेंगे। पूजा के दौरान आप किन मंत्रों का यूज़ करें इसका ये भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगी, तो वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ मिल जाएगा। लक्ष्मी जी का मंत्र, गणेश जी का मंत्र और सभी जो भी पूजा जिनकी भी होती है सभी का मंत्र। इसके बाद यहाँ पर मैंने श्री यंत्र भी पूजा में रख दिया है। अब सबसे पहले भगवान का तिलक करेंगे। यहाँ पर मैं गणपति जी को तिलक कर रही हूँ, फिर लक्ष्मी माता को, सरस्वती माता को, कुबेर जी को, श्री यंत्र को तिलक करेंगे। और इसके बाद मैं रोली लगा रही हूँ, तो चंदन और रोली से भगवान का तिलक करेंगे। सभी घर वालों को मिलकर पूजा करनी चाहिए दीपावली की, और घर के जो भी बड़े होंगे उन्हें दीपावली की पूजा उनके हाथों से कराई जाती है। दीपावली की पूजा जो भी आपके घर में सबसे बड़े होंगे। तो यहाँ पर लक्ष्मी गणेश जी को भी तिलक करेंगे। अगर आप पीतल की मूर्ति रखते हो तो आप पीतल की मूर्ति रखें, वरना आप प्रतिवर्ष जो नई मूर्ति लाते हैं आज के दिन से आपको उनका पूजन आरंभ करना है। अब हम भगवान को वस्त्रों के रूप में मोली अर्पित करेंगे इत्र लगाकर। इसके बाद भगवान को धूप दीप दिखा देंगे, तो पूजा में धूप चास कर रखेंगे, धूप प्रज्वलित कर लेंगे। अब फूल अर्पित करेंगे तो पीले, गुलाबी, माता लक्ष्मी के लिए खासकर गुलाबी, गुलाब या फिर कमल का फूल ज़रूर से लेकर आएँ जो भी आपको मिल रहा हो। और उसके बाद आप फूल माला भी चढ़ा चढ़ा सकते हैं। जो भी फूल आप चढ़ाना चाहें वो फूल आप चढ़ा सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने सभी देवी देवताओं को फूल अर्पित कर दिए हैं। कुबेर जी का भी पूजन करें। अगर कुबेर जी की फ़ोटो या मूर्ति नहीं है आपके पास तो आप सुपारी के रूप में भी कुबेर जी को विराजित कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर मैंने सात अनाज लिए हैं, तो ये सात खड़े अनाज होने चाहिए, टूटा हुआ अनाज नहीं होना चाहिए। तो मूंग, चावल, सफ़ेद मटर, गेहूं, चना और बादाम मैंने यहाँ लिए हैं, साथ में मोठ भी लिए हैं। तो आप कोई से भी सात, पाँच या आठ अनाज ले सकते हैं। तो ये अनाज हमारे घर में संपन्नता का प्रतीक होते हैं। हमारे घर में अन्न, धन, धान्य सबकी बरकत बनी रहे, इसलिए इनका पूजन किया जाता है। इसके बाद सोने चांदी के सामान का, आपके कारोबार से रिलेटेड जो भी सामान हो उनका पूजन आपको करना है। तो यहाँ पर मैंने शुभ के लिए दो चांदी के सिक्के और एक अंगूठी आपको रखकर दिखाया है।
इसके बाद आपको कोई भी फल अर्पित करना है, तो कोई भी फल आप अर्पित कर सकते हैं। प्रसाद अब मैं आपको दिखा रही हूँ, तो प्रसाद में जो भी प्रसाद आप चाहें वो प्रसाद आप अर्पित कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने मेवे का, लड्डू का और खील बताशों का भोग ज़रूर से अर्पित करें। ये भोग लगाया है। जो पिछले साल की आपकी मूर्ति होंगी उनका आपको विसर्जन कर देना है। और ये जो सात अनाज लिए हैं इनका क्या करें, ये आप अपने सारे अनाज में मिक्स कर दें। जैसे चावल चावलों में मिक्स कर दें, गेहूं गेहूं में। ये एक तरीके से अब भगवान का प्रसाद है। इसके बाद सोने चांदी के सामान का और आपके कारोबार से रिलेटेड, वर्क से रिलेटेड जो सामान है उनका पूजन करें। उन पर हल्दी, रोली, चावल, वस्त्रों के रूप में मोली चढ़ाएं, फूल चढ़ाएं और कुछ प्रसाद चढ़ाएं। तो इस तरीके से आपको सोने चांदी के सामान की पूजा करनी है। तो हमारी ज़्यादातर diwali ki Puja जो है वो पूर्ण हो गई है। अब जो महत्वपूर्ण कार्य होता है diwali के दिन, आपको दीपक बहुत महत्वपूर्ण होते हैं प्रज्वलित करना। तो अपने पूरे घर में प्रकाश फैलाएं, सुंदर सुंदर दिए, लाइट्स आप जला सकते हैं। कम से कम इक्कीस दिए ज़रूर से जलाएं। मैं यहाँ पर आपको पांच दिए जलाकर दिखा रही हूँ। सबसे पहले जो बड़े वाला दीपक है वो प्रज्वलित करेंगे, वो बीच में रखना है आपको, वो रात भर जलता रहना चाहिए। और उसके बाद आपको छोटे-छोटे दिए लेने हैं, तो इक्कीस, इक्यावन, एक सौ एक, जितने दिए आप प्रज्वलित करना चाहें उतने दिए आप प्रज्वलित कर सकते हैं। तो दीपक का पूजन करेंगे, दीपक पर खील, बताशे, मूंग, चावल सब कुछ अर्पित करेंगे और इस तरीके से दीपक को प्रणाम कर कर, दीपकों को प्रणाम कर कर आपको ये दीपक पूजा पूरी होने के बाद अपने सारे घर में रख देने हैं। अब ये जो बड़े वाला दिया है, ये मैंने आपको जैसा बताया, ये आपको प्रज्वलित कर, तो आपकी जब आरती हो जाएगी, पूरी पूजा पूर्ण हो जाएगी, तब आपको ये दीपक ले जाकर अपने द्वार के दोनों तरफ, तुलसी गमले के पास, किचन में पांच दिए पितरों के लिए आप जलाएं, दो दिए कुलदेवी के लिए, दो दिए हनुमान जी के लिए, इस तरीके से सभी के लिए दीपक प्रज्वलित करें। अपने घर के दरवाज़ों के दोनों तरफ रखें, आंगन में रखें। तो इस वीडियो में दिए कहाँ कहाँ रखने हैं वो भी मैंने आपको बता दिया। छत पर दीपक ज़रूर रखें, आकाश के लिए दीपदान किया जाता है। अगर पास में कोई नदी तालाब कुछ है तो वहाँ पर भी आप ये दीपक प्रज्वलित करके आ सकते हैं। इसके बाद लास्ट में कपूर आरती करके दक्षिणा चढ़ा के अपनी पूजा पूरी करें। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching. Please like, share.